नहीं। खैर, अब ये कुछ दिनों पहले ग्रेटा थनबर्ग ने भारत के तीन अलग अलग फार्म लॉज उसकी समरी एक ट्वीट में बनाकर दे दी। तो लोग मुझको भी फरमाइश कर रहे हैं कि ये इस साल तो यूपीएससी का प्रीलिम में वैकेंसी बहुत कम है और पिछले साल की प्रीलिम में बहुत टफ क्वेश्चन पूछे थे, तो आप हमको कैप्सूल नॉलेज दे दो एक ट्वीट में या एक लाइन में कि हमने क्या करना चाहिए। भाई UPSC prelim general studies paper one hundred question होते हैं, उसमें से हर एक क्वेश्चन उसका अपना एक मिजाज होता है, उसको देख के पढ़ के खुद सॉल्व करके फिफ्टी फिफ्टी कुछ एलिमिनेशन टेक्निक लगा के कौन सी रेगुलर बुक में से आया कि बाहर से रैंडम पैराशूट से ड्रॉप हुआ था, वो सब आपने समझना पड़े। एक कैप्सूल समरी में ये कर दो और वो कर दो, एक स्लाइड में वो नहीं बोल सकते। मेरी आदत है हर साल ये जो यूपीएससी प्रीलिम का पेपर ख़त्म होता है फिर मैं एक एक्सेल फाइल बनाकर कि कौन से सब्जेक्ट में से ये प्रश्न आया, वो कितना डिफिकल्ट था, ईजी मीडियम टफ, वो थियरी का प्रश्न था या करंट कंटेम्प्रेरी अफेयर्स का प्रश्न था, सोर्स क्या था, वो जवाब कोई रूटीन अपने नॉन सोर्सेज में से कर सकते थे, एनसीईआरटी, लक्ष्मीकांत स्पेक्ट्रम, बड़े बड़े दूसरे famous books and study material, या फिर कि रैंडमली कुछ पूछा था। ऐसे जब हंड्रेड क्वेश्चन मैंने सॉल्व करके उसकी आंसर की एक्सप्लेनेशन के साथ डाली अपनी वेबसाइट mrunal dot O R G slash prelim में, और फिर उस एक्सेल फाइल को मैंने जब शॉर्ट कमांड दिया तो पता चला कि ये जो हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं उसमें से करीब सिक्सटी वन क्वेश्चन वो रूटीन प्रिपरेशन सोर्सेज में से थे और बाकी करीब थर्टी नाइन क्वेश्चन वो ऐसे अननोन और रैंडम टाइप के सोर्स में से पूछे गए कि उसमें कोई एक सिंगल कॉमन सीक्रेट बुक है नहीं कि उसमें से वो सारे, या फिर कि उसमें से पांच प्रश्न इसमें से ही आए थे, पांच प्रश्न इसमें से ही आए थे एनवायरनमेंट के, एग्रीकल्चर के वगैरह। तो उन सभी रैंडम अननोन क्वेश्चन में क्या करना था, या तो कुछ फिफ्टी फिफ्टी एलिमिनेशन करते या उसको स्किप करते। तो ऐसी तो कोई single secret book, secret test series, secret top hundred topic list है ही नहीं कि जिसमें से ये सब हो सके। अभी असल में डिफ़िकल्ट पेपर निकले तो कोचिंग वालों की चांदी होती है कि वो स्टूडेंट को डरा डरा कर कि देखो ये तो ऐसा ट्रेंड है और अचानक बदल गया और आप मुझे ज्वाइन कीजिए और मैं आपको सब सीक्रेट चीज़ें बताऊंगा। तो ऐसी वो मृगजल और चिकनी चुपड़ी बातों में आप ना भागे। कुछ ऐसा है ही नहीं जो पिछले पाँच साल में पढ़ा रहे थे और अब नहीं पढ़ाएंगे या कुछ नया ही पढ़ा देंगे। भाई जो चल रहा है वही चल रहा है, सब लोग वही तो तैयारी कर रहे हैं। तो अपनी स्ट्रेटेजी ये नहीं होनी चाहिए कि मैं मोहम्मद रफ़ी या मुकेश बन जाऊं। अपनी स्ट्रेटेजी की ढिंचैक पूजा और यो यो हनी सिंह में मैं कम ख़राब गाना गा के दिखाऊं। तो इस चक्कर में टाइम वेस्ट मत करो ये सब रैंडम क्वेश्चन किधर से सॉल्व, भाई वो तो कोई नहीं कर सकता। और ऊपर से जितना आप ये कमेंट और सोशल मीडिया में ज़्यादा एंगेज रहेंगे तो उसी में आप ही डीमोटिवेट होंगे। कुछ ये तो इंजीनियर और साइंस वालों को बहुत मदद करता है, ये तो ऐसे को मदद करता है। भाई किसको मदद करता है नहीं करता है, आप जो होके आए, अब आपने मान लीजिए आर्ट्स कॉमर्स या कुछ इंजीनियरिंग किया है तो आप कोई एवेंजर मूवी की तरह टाइम मशीन में पीछे जाके अपना सब चेंज कर सकते हैं क्या? नहीं, तो जो हाथ में है उसी को लेके आगे बढ़ना है। खैर ये यूपीएससी और स्ट्रेटेजी और जो भी मुझको बोलना था वो सब मैं पहले ही बोल चुका हूँ और उन सब के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बाकी अब सौ दिन की स्ट्रेटेजी दीजिए, फिर पचास दिन की स्ट्रेटेजी दीजिए, फिर पाँच दिन बचे फिर से स्ट्रेटेजी दीजिए। अब एग्ज़ाम के पाँच ही मिनट बचे हैं, तो फिर से स्ट्रेटेजी दीजिए कि हाथ से पेन पकड़ूँ कि मुंह से पेन पकड़ूँ। तो वो सब क्लिक बेटिंग के काम मेरे से नहीं।